लास्ट वीडियो में we discussed the format of bank reconciliation statement and few points कुछ पॉइंट्स डिस्कस करे थे, जैसे कि balance as per cash book का दूसरा नाम favourable balance as per cash book भी होता है, या फिर उसको debit balance as per cash book भी कहते हैं। और हमारा क्वेश्चन कैश बुक से शुरू होगा तो वो खत्म पासबुक पर होगा, ये हमें याद रखना है। फिर इशूड हमेशा प्लस डिपॉजिटेड हमेशा minus direct deposit by a customer plus direct payment by bank हमारा नेक्स्ट पॉइंट है। इसको नोट डाउन कर लीजिए। Direct payment by bank on behalf of the customer. For example हमने अपने बैंक को बोला है कि हमारे बदले में हमारी मकान की किश्त दे देना, हमारे लोन का अमाउंट दे देना या हमारे बच्चों की फ़ीस दे देना। तो ऐसे में एक निश्चित डेट आते ही बैंक हमारे अकाउंट में से उतना पैसा माइनस करके और जिसको पेमेंट करनी होती है उस तक पहुँचा देता है। तो कैश बुक और पासबुक दो चीज़ें हम बनाते हैं यहाँ पर। तो अगर बैंक ने सीधा पेमेंट कर दी तो कैश बुक या पासबुक दोनों में से पहले कहाँ पर माइनस हुआ होगा? डेफिनेटली पासबुक में से। पासबुक में से बैंक ने पहले माइनस कर दिया, लेकिन हमें कब पता चलेगा? जब हम पासबुक को देखेंगे। सवाल हमारा कैश बुक से शुरू हो रहा है, इसलिए जैसा पासबुक ने किया है हम वैसा करेंगे। यानी कि पासबुक ने माइनस किया है, इसलिए हम भी क्या कर देंगे, इसको माइनस कर देंगे। So here direct payment by bank, अगर बैंक हमारे बदले में पेमेंट कर रहा है तो हम भी यहाँ पर माइनस कर देंगे और यहाँ माइनस वाले कॉलम में three thousand five hundred amount आ जाएगा। तो क्या हमने सीखा? Balance as per cash book या favourable balance as per cash book हमेशा प्लस में, इशूड हमेशा प्लस, डिपॉजिटेड हमेशा minus, direct deposit by customer, customer ने सीधा बैंक में जमा करा दिया तो प्लस कर देंगे। Direct payment by bank, bank ने पेमेंट कर दी हमारे बदले में तो हम उसको माइनस कर देंगे। Next point, interest credited by bank. Interest credited by bank का मतलब क्या होता है? जैसे बैंक में हमारा पैसा जमा हो रखा है तो एक निश्चित अवधि के बाद में बैंक हमें उसके ऊपर इंटरेस्ट देता है, तो वो इंटरेस्ट कोई हमारे घर नहीं पहुंचाता, बैंक क्या करता है, सीधे हमारे अकाउंट में उसको प्लस कर देता है। और प्लस करने के बाद में या तो वो हमें एसएमएस भेज देता है या फिर जब हम पासबुक में एंट्री कराने जाते हैं तो पासबुक में वो चीज़ एंटर हो जाती है। अब कैश बुक और पासबुक दोनों में से पहले किसको पता चलेगा कि इंटरेस्ट आ गया है? डेफिनेटली पासबुक को पता चलेगा। और जैसे ही इंटरेस्ट आएगा तो पासबुक में पैसा जुड़ जाएगा या घट जाएगा? डेफिनेटली पासबुक में पैसा जुड़ जाएगा। तो पासबुक में पाँच सौ रुपये हो गए प्लस। लेकिन कैश बुक में हमें कब पता चलेगा? जब हम अपनी पासबुक में एंट्री कराएँगे और अपनी पासबुक को देखेंगे। हमने क्या सीखा है? कैश बुक बना रहे हैं तो जो पासबुक कर रही है वो हमें करना है। पासबुक ने प्लस किया है इसलिए हम भी क्या करेंगे, इसको प्लस कर लेंगे। तो यहाँ पर इंटरेस्ट क्रेडिटेड बाय बैंक साइन आएगा प्लस का और प्लस वाले कॉलम में पाँच सौ रुपये। बिल्कुल इसी तरह अगर हमने बैंक से कुछ उधार ले रखा है और बैंक को हमें, हमसे ब्याज लेना है उस उधार पर तो बैंक क्या करेगा? हमारे खाते में से अपने आप ही उसने पैसे को माइनस कर लेगा, डेबिट कर देगा। तो उसको बोलते हैं इंटरेस्ट डेबिटेड बाय बैंक। वैसे भी हमने नॉमिनल अकाउंट का रूल सीखा है, debit all losses and expenses and credit all incomes and gains. तो जो इंटरेस्ट डेबिट हो रहा है वो एक्सपेंस है और एक्सपेंस हमेशा माइनस होता है। तो interest debited by bank, bank ने हमारे खाते में से इंटरेस्ट घटा दिया। कैश बुक और पासबुक दोनों में से किसको पहले पता चलेगा? पासबुक को पता चलेगा। हमें कब पता चलेगा? जब हम पासबुक को देखेंगे या पासबुक में एंट्री कराएँगे। तो पासबुक में क्या किया गया होगा? पासबुक में से उतने पैसे माइनस कर दिए गए होंगे, लेकिन अभी तक कैश बुक ने वो पैसे माइनस नहीं किए हैं। सवाल कैश बुक से शुरू हो रहा है, इसलिए जो पासबुक करेगा वो हमें करना है। पासबुक ने हजार रुपए माइनस किए हैं, इसलिए हम भी हजार रुपए माइनस कर देंगे। माइनस वाले कॉलम में वन थाउजेंड। तो क्रेडिटेड है, इनकम है तो प्लस, डेबिटेड है, एक्सपेंस है तो minus. Next point, bank charges. बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि इंटरेस्ट डेबिटेड के साथ है, बैंक हमसे कुछ चार्जेस लेता है। फॉर एग्जाम्पल, बैंक मुझे कोई भी ट्रांजैक्शन जो बैंक में हो रही है मेरे अकाउंट से रिलेटेड, उसकी मुझे इन्फॉर्मेशन देता है एसएमएस के जरिए। उसके बदले में बैंक मेरे अकाउंट से सत्रह रुपये हर महीने काट लेता है, सेवनटीन रुपीज़। तो वो पैसे बैंक कोई मेरे घर लेने के लिए नहीं आता, वो क्या करता है, सीधा मेरे अकाउंट में से उस अमाउंट को माइनस कर लेता है। तो अब पासबुक में वो माइनस मुझे सेवनटीन रुपीज़ दिखाई देंगे, लेकिन कैश बुक में हम कब एंट्री करेंगे? जब हम पासबुक को देखेंगे या एसएमएस को देखेंगे, जब हम पासबुक में एंट्री कराएँगे। तो बैंक चार्जेस, कैश बुक और पासबुक दोनों में से पहले किसे पता चलेगा? पासबुक को। बैंक से रिलेटेड कोई भी ट्रांजैक्शन जो बैंक अपने लेवल पे काम कर रहा है वो पासबुक को पहले पता चलेगी। और जब बैंक कोई चार्ज लेता है, कोई खर्चे हमसे लेता है, तो उसके बदले में उसने हमारे अकाउंट में से उतने पैसों को माइनस किया होगा। तो बैंक चार्जेस हमेशा माइनस। अब क्योंकि पासबुक ने माइनस किया है, सवाल कैश बुक से शुरू हुआ है, तो जो पासबुक करेगा, जो दूसरी वाली बुक करेगी, हमें भी वही करना है। क्योंकि पासबुक ने माइनस किया है इसलिए हम भी क्या कर देंगे, इसको माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बैंक चार्जेस और माइनस वाले कॉलम में हंड्रेड रुपीज। नेक्स्ट है डिस्काउंट चार्जेस। बिल्कुल वही जो इंटरेस्ट डेबिटेड के साथ किया, जो बैंक चार्जेस के साथ किया, वही हमें डिस्काउंट चार्जेस के साथ करना है। फॉर एग्जाम्पल, यदि तीन सौ रुपये है तो यहाँ पर साइन वाले कॉलम में माइनस और डिस्काउंट चार्जेस के नाम से हम माइनस में उसको लिख देंगे। लास्ट ट्रांजैक्शन, कोई चेक यदि डिसऑनर हो गया, चेक डिसऑनर होने का मतलब है हमने सोचा था, हमने अपने कैशियर को चेक दिया था बैंक में जमा कराने के लिए, जैसे हमने उसको चेक दिया हमने सोचा भाई ये पैसे तो जमा हो गए होंगे, तो हमने क्या करा, अपनी कैश बुक में वो पांच हजार रुपए का चेक प्लस कर लिया।
अब वो चेक गया बैंक में क्लियर होने के लिए, उसमें कुछ सिग्नेचर्स मैच करने होते हैं, सामने वाले इंसान के अकाउंट में पैसे भी होने चाहिए और बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं। हो सकता है वो चेक ठीक तरीके से नहीं भरा गया हो, बहुत सारे कारण हो सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी कारण है जिस वजह से वो पैसा नहीं आ पाया, हमने क्या करा, कैश बुक के बैंक कॉलम में जैसे हमने किसी को चेक दिया जमा कराने के लिए, बैंक में जमा कराने के लिए, हमने फट से अपने बैंक कॉलम में लिख लिया पाँच हज़ार रुपये आ गए। लेकिन बैंक में वो पैसे कब जमा होते? जब वो एक्चुअली पाँच हज़ार रुपये आ गए होते। अब वहाँ पर भी वो पाँच हज़ार रुपये नहीं आए, इसका मतलब यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये कम दिखाई दे रहे हैं और हमने तो ऐड कर लिए थे, इसलिए पासबुक ने प्लस नहीं किया है, तो हमें भी प्लस नहीं करना है। नहीं करना है तो हमें क्या करना है, इसको माइनस कर देना, हमें इफेक्ट को नलीफाई करना है, समाप्त करना है इसके प्रभाव को। तो अगर चेक डिसऑनर हो जाता है तो माइनस वाले कॉलम में यहाँ पर हम फाइव थाउजेंड लिखकर इस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करेंगे। 80% क्वेश्चंस में यही ट्रांजैक्शंस चलती हैं जितनी हमने डिस्कस करी हैं। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, ये पूरा जो चार्ट है इसमें ये कैश बुक वाले बैलेंस को टोटल कीजिए और इसमें से ये वाले बैलेंस को माइनस करेंगे। जब हम इस सारे बैलेंस को टोटल करते हैं तो ये वाली साइड का हमारा टोटल 63,500 आता है। यही 63,500 हम दोनों तरफ लिखेंगे। मेरा दो पेज पर आ रहा है क्योंकि हैंडराइटिंग थोड़ी बड़ी लिखनी पड़ी है, आपका एक ही पेज में आ जाएगा। तो आप सीधा देखेंगे तो इस वाले कॉलम का टोटल आपका तिरसठ हजार पाँच सौ आ रहा होगा। यही तिरसठ हजार पाँच सौ मुझे यहाँ पर लिख देना है, 63,500। और इस तिरसठ हजार पाँच सौ में से इस तरफ आपने जितनी भी आइटम्स लिखी हैं उन सभी आइटम्स को माइनस करके आप जब इस क्वेश्चन को करेंगे तो ये एक ही इस पे पेज पर आ जाएगा। हम इसका टोटल करेंगे तो 63,500 आएगा। यही 63,500 हमने दो, दोनों तरफ लिखा और इसमें से इस साइड वाला टोटल को माइनस करा। जब हम इसको माइनस करते हैं तो हमारा अमाउंट आता है 48,600। कहाँ पर लिखना है, जिस तरफ का टोटल कम है, हमें दोनों तरफ का पलड़े को बराबर करना है, बैलेंस करना है। तो ये 48,600 हमारा माइनस वाले कॉलम में आएगा, तब जाके दोनों तरफ का टोटल बराबर आएगा। अब इसको यहाँ पर कैसे लिखना है, हमने कहा था सवाल balance as per cash book से शुरू हुआ है तो खत्म होएगा बैलेंस एज पर पासबुक। तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। Balance as per cash book से शुरू हुआ, बैलेंस एज पर पासबुक पे आके खत्म हो गया। अब आपका होमवर्क क्या है, आप क्या करेंगे, एनसीईआरटी का बैंक रिकॉन्सिलिएशन स्टेटमेंट का इलस्ट्रेशन नंबर वन करेंगे।
इलस्ट्रेशन नंबर वन और टू और न्यूमेरिकल एक्सरसाइज जो है उसमें जो मेन क्वेश्चन दे रखे हैं वहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन और टू करेंगे। और ये बैलेंस से शुरू हो रहा है thirty two hundred three thousand two hundred balance से शुरू हो रहा है वो question balance as per cash book से, तो वो आप पहचान सकते हैं। एक बार रिकॉल करने की कोशिश करेंगे इन सब चीज़ों को कैसे याद रखते हैं, ऐसे फॉर्मेट में इसको याद रखने की कोशिश कर सकते हैं। इशूड हमेशा प्लस, डिपॉजिटेड हमेशा minus, bank charges minus, interest debited minus, cheque dishonoured minus, direct payment minus, interest credited plus और direct deposit by customer plus. Wholesale बात क्या है, अगर बैंक में पैसा आएगा तो प्लस और बैंक में से जाएगा तो माइनस। इंटरेस्ट डेबिट करेंगे, बैंक से पैसा चला जाएगा, बैंक चार्जेस बैंक से पैसा चला जाएगा, चेक डिसऑनर पैसा आया ही नहीं, डायरेक्ट पेमेंट अगर बैंक ने डायरेक्ट पेमेंट कर दी तब भी उसमें से अकाउंट में से माइनस हो जाएगा। इसको याद रख सकते हो, क्वेश्चंस को करके मेरे को सेंड करें।